हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है Computer System Architecture के ऐसे important multiple choice question discuss करेंगे जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो इससे पहले के वीडियो में हम लोगों ने पार्ट वन के इसके इसका इस वीडियो का पार्ट वन देखा था, यानी मैंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन डिस्कस किए थे, वो हमारा पार्ट वन था। अब हम लोग जो आज के इस वीडियो में पार्ट टू को डिस्कस करेंगे, यानी हमारे जो रिमेनिंग क्वेश्चन बचे थे इक्यावन से लेकर हंड्रेड तक, वो हम लोग जो है आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। अब ये वीडियो ऐसे स्टूडेंट के लिए जो कि स्पेशली अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं। अब वो एग्जाम आपका पीजीटी का हो सकता है, टीजीटी का हो सकता है, उसमें NVS, KVS, DSSB, EMRS के एग्जाम शामिल हो सकते हैं, या फिर आपके स्टेट लेवल का कोई Computer Teacher का पेपर हो सकता है, या फिर आपका बिहार का BPSC, TRE का एग्जाम हो सकता है, या फिर आपका मध्य प्रदेश का ITI TO का एग्जाम हो सकता है। ये सारे पेपर के लिए, सारे एग्जामिनेशन के लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगा। तो सभी स्टूडेंट जो हैं इस वीडियो को देख सकते हैं, और जो बहुत से ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो यूजीसी नेट सेट स्लेट की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये वीडियो बहुत हेल्पफुल है। तो देखो, हम स्पेशली Computer Science की वीडियो बनाते हैं, तो सारे के सारे स्टूडेंट जो कि Computer Science की प्रिपरेशन कर रहे हैं, टीजीटी और पीजीटी की, या फिर अपने ITI TO की, या फिर अपने एनवीएस की, केवीएस की, डीएसएसबी, ईएमआरएस की, वो सभी स्टूडेंट्स के लिए हम लोगों ने कोर्सेज बना रखे हैं। इन कोर्सेज के लिए एनरोलमेंट के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, और इन सारे कोर्स जो हैं आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। हमारी वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। इसके साथ जो भी क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा उनका जो पीडीएफ होगा वो हम लोग जो है अपने Telegram Channel पर अपलोड करते हैं समय समय पर। तो Telegram Channel को भी अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया उसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा आपने अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि जब भी कोई हम नया वीडियो लेके आते हैं तो उसका जो नोटिफिकेशन होता है वो आप तक मिल जाता है। तो इसलिए बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अगर आप इसको वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, तो हमारी टीम जो कि बहुत मेहनत कर रही है आप लोगों के लिए इन क्वेश्चंस को लेके आने में, तो उनको भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाएगा कि हम लोग और भी अच्छा वर्क आपके लिए लेकर आएंगे। तो आइए अब हम लोग जो हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो आइए अब हम लोग जो अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं उनको स्टार्ट करते हैं। एक एक करके इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग जो हैं आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि जो भी क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इसका जो पीडीएफ है वो आप लोगों को हमारे Telegram Channel पर दे दिया जाएगा। तो जिन इस भी कैंडिडेट ने, जिन भी स्टूडेंट ने अभी तक हमारा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो जाके ज्वाइन कर लेना भाई। इसका इसके अंदर हम लोग जो है पीडीएफ पीडीएफ अवेलेबल करा देते हैं। हाँ, जिस दिन लेक्चर अपलोड होगा उस दिन सेम डे आपको पीडीएफ अवेलेबल नहीं होगा, पर दो तीन दिन बाद जो है आपको पीडीएफ जो है एक एक करके सारे मिलते रहेंगे। तो आइए एक एक करके इन सारे क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, during the booting process which component is responsible for loading the operating system into the memory. यानी बूटिंग प्रोसेस को जब हम लोग दौरान जो है आ, किस मेमोरी के हेल्प से ऑपरेटिंग सिस्टम जो है हमारी जो ऑपरेटिंग सॉरी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है हमारी मेमोरी में आता है किसकी हेल्प से, ये हमें बताना है। पहला है बायोस यानी basic input output system, CPU central processing unit, hard drive और रैम। तो देखिए जो हमारा बायोस होता है ये जो है हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी के अंदर अपलोड करता है और ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो इसलिए please mark A as a correct answer. बाकी जो ऑप्शन है वो इसके रिलेवेंट नहीं है, इसलिए मैं इनके बारे में कोई डिस्कशन नहीं करूंगा क्योंकि इसके बारे में हम लोग आपको पहले ही बता चुके हैं। तो देखिए ये हमारा जो आज का जो वीडियो है Computer System Architecture का पार्ट टू है। पार्ट वन जो है मैंने पहले 50 क्वेश्चंस आपके साथ में पहले डिस्कस किए थे, तो अगर जो भी स्टूडेंट ऐसा है जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लेना, उसके अंदर रिमेनिंग जो हमारे 50 क्वेश्चन है वो मिल जाएंगे आपको। Next question, question number 52, which of the following correctly describe the booting process of a computer. इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है ये बताता है कि बूटिंग बूटिंग प्रक्रिया सही तरीके से सही तरीके से हुई है या नहीं हुई है। पहला ऑप्शन है the process of the process of turning off the computer, the process of updating the operating system, the process of starting the computer and loading the operating system, the process of installing a new software. तो हमें ये बताना है कि बूटिंग प्रोसेस के दौरान क्या होता है जब हम लोग बूटिंग प्रोसेस करते हैं। तो देखिए जब भी हम लोग अपने कंप्यूटर को या लैपटॉप को ओपन करते हैं यानी स्विच ऑफ से स्विच ऑन करते हैं, तो सबसे पहले जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो इसके मेमोरी के अंदर अपलोड होना चाहिए। तो इसी प्रोसेस को हम लोग जो है बूटिंग प्रोसेस कहते हैं। तो बूटिंग प्रोसेस में क्या होता है कि हमारे कंप्यूटर के जितने भी हार्डवेयर हैं, जितने भी सॉफ्टवेयर हैं और जो भी हमारा रिलेवेंट फाइल्स हैं वो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम में आती हैं। तो ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड होना ये पहला स्टेप होता है और यही हमारा जो है इसी को हम लोग जो है बूटिंग प्रोसेस कहते हैं। तो please mark C as a correct answer. देखिए जो स्टूडेंट हिंदी में कंफर्टेबल है उनके लिए आंसर क्वेश्चन जो है राइट हैंड साइड पे है, तो मैं इनको नहीं पढ़ रहा हूं, तो आप जो हैं जो स्टूडेंट हिंदी में कंफर्टेबल हैं वो आप इसमें लगाते रहिएगा आंसर। मैं उनके ऑप्शन में भली मैं दोनों ऑप्शन में सी ऐसे लगाना पॉसिबल नहीं है, तो प्लीज़ आप इसको माइंड मत कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53। तो क्वेश्चन नंबर 53 ये कह रहा है the sequence of operation that the computer perform when it is switched on is known as, यानी जो हम लोग बूटिंग यानी सबसे पहले जब हम लोग अपना स्विच ऑन करते हैं, जब हमारा लैपटॉप या कंप्यूटर को हम लोग स्विच ऑन करते हैं तो एक सीक्वेंस होता है, सारे ऑपरेशन के सबका सीक्वेंस होता है, ठीक है। तो उसे क्या कहते हैं? उसे बूट लोडर कहते हैं, बूट सीक्वेंस कहते हैं, बूट मैनेजर कहते हैं या बूट रिकॉर्ड कहते हैं। तो देखो बूटिंग प्रोसेस में जब भी हम लोग जो है अपने आ, अपने सिस्टम को, मतलब सिस्टम को ऑन करते हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम अपलोड होता है, तो सारी की सारी जो प्रोसेस है, ऑपरेशंस है, उनको हम लोग जो है बूट सीक्वेंस कहते हैं। ठीक, तो please mark B as a correct answer. Boot loader नहीं होगा, बूट मैनेजर एक अलग पार्ट होता है, बूट रिकॉर्ड जो है वो इस तरह की जो चीज़ है वो नहीं होती है। बूट रिकॉर्ड जो है वो एक अलग टर्म है, वो इसमें हमारे रिलेवेंट नहीं है। Next question, question 57, in the context of booting post stands for, यानी पोस्ट जब हम लोग बूटिंग करते हैं तो पोस्ट की क्या फुल फॉर्म है, पोस्ट का अर्थ क्या है ये बताना है। Power on self test, pre operating system test, primary operating system test, peripheral operating system test. तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर पोस्ट का वो है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। ठीक है, इसलिए इसको आ, मतलब हमारे बूटिंग के अंदर जो पोस्ट है उसका मतलब होता है पावर ऑन, यानी लाइट को ऑन किया, सेल्फ टेस्ट यानी इसके अंदर जो सेल्फ टेस्ट है वो होना स्टार्ट हो जाएगा जैसे हम लोग उसको पावर ऑन करेंगे। तो please mark A as a correct answer. Next question, question 55, the bootstrap loader is primarily responsible for running the operating system, initialize the hardware, loading the operating system into the RAM, managing the BIOS setting. तो जो हमारा बूटस्ट्रैप लोडर होता है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, उसकी हेल्प से हम लोग क्या करते हैं। तो देखो रैम के अंदर हमें ये पता है कि जब हमारा बूटस्ट्रैप लोडर होता है उसका मेन टास्क ये होता है कि जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको रैम के अंदर लेके आना। तो देखो अभी मैंने आपको बताया था कि जब हम लोग बूटिंग करते हैं तो ओएस जो होता है वो मेमोरी में आता है, और ये कौन सी मेमोरी होती है, ये हमारी रैम होती है। ठीक है, तो इसमें जो हमारे जो इम्पोर्टेंट जितनी भी हार्ड ड्राइव्स हैं, हार्ड सॉरी फाइल्स हैं वो, और हार्ड जो हमारे हार्डवेयर हैं उनके डिवाइसेस हैं, ड्राइवर डिवाइस ड्राइवर है, वो जो है अपलोड होते हैं। तो please mark C as a correct answer. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उन क्वेश्चन के एडवांस वर्जन हम लोगों ने अपने कोर्सेज में सॉल्व किए हुए हैं। तो इसके लिए आप हमारा कोर्स के अंदर इनरोल कर सकते हैं। हम लोगों ने जितने भी एग्जामिनेशन है Computer Science से रिलेटेड, जैसे पीजीटी टीजीटी में हम लोग जो हैं NVS, KVS, DSSB, EMRS, साथ में ITI TO जो कि मध्य प्रदेश का बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम है, बीपीएससी का ट्री, बीपीएससी ट्री और नेट सेट के सारे कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है, हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। तो आप इन हमारी वेबसाइट पर B S I academy dot in पर जाके इन कोर्सेज को चेक कर सकते हैं और इसके लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Next question, question number 56, which of the following is not a typical step in the booting, uh, booting process, यानी इनमें से कौन सा जो है ऑप्शन बूटिंग प्रोसेस के दौरान नहीं होता है। Executing the BIOS firmware, loading the operating system kernel, running the user application, performing the post. तो देखो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो बूट बायोस तो बायोस को तो हमें एग्जीक्यूट करना ही होता है, ठीक है, ये तो होता ही है, तो ये तो होता है। Loading the operating system kernel ये भी होता है, परफॉर्मिंग द पोस्ट ये भी होता है। जो नहीं होता वो हमारा रनिंग यूजर एप्लीकेशन, ठीक है, ये नहीं होता है और हमें नॉट बताना है, इसलिए करेक्ट आंसर हमारा सी है। सो प्लीज मार्क 56 का C is a correct answer. Next question, question 57, which of the following was a key characteristic of first generation computer? यानी जो हमारे फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर थे उनका क्या इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक था? ये इंटीग्रेटेड सर्किट पे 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 बने हुए थे, ट्रांजिस्टर पे या वैक्यूम ट्यूब पे या माइक्रो प्रोसेसर पर। तो देखो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर की हम लोग बात करें तो ये सबसे पहले आने वाले कंप्यूटर थे जो कि उस समय Computer System जो थे वो बड़े बल्कि हुआ करते थे, बहुत बड़े बड़े हुआ करते थे, तो इसलिए इंटीग्रेटेड सर्किट, ट्रांजिस्टर और माइक्रो प्रोसेसर की हम लोग बात ही नहीं कर सकते, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है वैक्यूम ट्यूब। क्या है? वैक्यूम ट्यूब है। तो प्लीज मार्क 57 का C is a correct answer. Next question, question 58, what was the primary memory use in the second second generation computer? यानी जो सेकंड जनरेशन कंप्यूटर हम लोग यूज करते थे, सेकंड जनरेशन कंप्यूटर हम लोग यूज करते थे, उनमें कौन सी मेमोरी का यूज किया जाता था? Magnetic tape, punch card, magnetic core memory या हार्ड डिस्क ड्राइव। तो देखो यहाँ पर जैसा कि बताया गया है कि सेकंड जनरेशन कंप्यूटर की बात कर रहे हैं, तो सेकंड जनरेशन कंप्यूटर की बात हम लोग कर रहे हैं तो हार्ड डिस्क का तो मतलब ही नहीं बनता है, तो ये तो होगा ही नहीं हो, होगा। पंच कार्ड हमारे जो थे वो फर्स्ट जनरेशन पे थे। मैग्नेटिक कोर मेमोरी जो है वो इसका आंसर है, क्या आंसर है? मैग्नेटिक कोर मेमोरी। तो please mark C as a correct answer. Next question, question 59, which computer was the first operational general purpose electronic computer? यानी इनमें से कौन सा पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था जो कि पब्लिक के लिए था? यूनिवेक वन, इनेक, IBM 360 या हनीवेल 6000। तो यहाँ पर हमें जो है ये बताना है कि कौन सा हमारा first general purpose electronic computer था। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो ENIAC, ये है इनेक। तो please mark B as a correct answer. Next question, question number 60, in which generation of computer was the microprocessor developed? किस जनरेशन के कंप्यूटर के लिए माइक्रो प्रोसेसर डेवलप हुए थे? फर्स्ट जनरेशन के लिए, सेकंड जनरेशन के लिए, थर्ड जनरेशन के लिए या फिर फोर्थ जनरेशन के लिए? तो देखो माइक्रो प्रोसेसर एक ऐसा मतलब इस तरह की मशीनरी है जो कि बहुत फास्ट काम करती है और ख़ासतौर से यहाँ पे इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ किया गया था माइक्रो प्रोसेसर के अंदर। तो माइक्रो प्रोसेसर जो थे वो हमारे फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स में यूज़ किए गए हैं। इवन आज भी जो है माइक्रो प्रोसेसर जो है, इवन जो हमारे टास्क में हम लोग यूज़ करते हैं वो फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स यूज़ करते हैं। आ, कहीं कहीं पर हम लोग फिफ्थ फिफ्थ जनरेशन भी है हमारे। तो ये जो है ये जनरेशन के पर निर्भर करता है। तो देखो फोर्थ जनरेशन है तो इस mark D as a correct answer. और अब तो देखो इलेवेंथ इलेवेंथ जनरेशन तक आ चुकी है, तो ये डिपेंड करता है कि कौन सा कंप्यूटर आपको जो यूज़ कर रहे हैं, ठीक। Next question, question number 61, which technology is expose to define fifth generation of computer? यानी फिफ्थ जनरेशन, आ, जो मैंने अभी इलेवन जनरेशन बोला था ना, वो कंप्यूटर की जनरेशन नहीं थी, वो प्रोसेसर की जनरेशन है, ठीक है। तो प्लीज़ उसको माइंड मत करना। तो इलेवन जनरेशन नहीं, मतलब ये जो है ये हमारी कंप्यूटर की जनरेशन का अलग बात हो रही है और प्रोसेसर की बात जो है वो अलग हो रही है, ठीक। तो इलेवन जनरेशन जो मैंने बात बोली है ये हमारे प्रोसेसर की जनरेशन की बात है, कंप्यूटर की जनरेशन की बात अलग है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने बताया कि कौन सी फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर में हम लोग जो है किस टेक्नोलॉजी का ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, micro processor, vacuum tube, artificial intelligence या मैग्नेटिक कोर मेमोरी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ठीक है। यानी जो अब के कंप्यूटर या लैपटॉप्स यूज़ कर रहे हैं हम लोग, जो कि खासतौर से रिसर्च ओरिएंटेड फील्ड में वर्क हो रहे हैं, तो वो सारे कंप्यूटर्स जो हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड हैं। तो please mark C as a correct answer. Next question, question number 62, what is the role of the control unit in a computer? Control unit का Computer System में क्या रोल है? To perform the arithmetic and logical operation, to manage the memory and storage, to fetch, decode and execute the instruction, to handle the input output operation. तो देखो यहाँ पर हमें ये बताना है कि जो कंट्रोल यूनिट है वो हमें क्या करती है हमारे लिए। तो देखो कंट्रोल यूनिट में क्या होता है, पहली बात तो अर्थमेटिक एंड लॉजिक ऑपरेशन जो है ये हमारे एएलयू में होते हैं, ठीक है। To manage the memory and storage ये हमारा जो है वो CPU का काम है। To fetch and decode and execute instruction ये हमारा जो है कंट्रोल यूनिट का काम है, ओके। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो हमारा सी है। Please mark C as a correct answer. Next question, question number 63, which component of a computer is responsible for storing the data and instruction? यानी इनमें से कौन सा ऐसा कंपोनेंट है जो डेटा को स्टोर करता है और इंस्ट्रक्शन के लिए हमारा जो है वर्क करता है। ऑप्शन है आपके ALU, control unit, control unit और देन मेमोरी यूनिट और इनपुट यूनिट। तो जो हमारा डेटा को स्टोर करता है और इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है वो हमारे कौन सी यूनिट है, वो हमारी मेमोरी यूनिट है। ठीक है, तो देखो डेटा स्टोर कहाँ होता है भाई, अल्टीमेटली मेमोरी यूनिट में होता है। इंस्ट्रक्शन भी स्टोर करते हैं हम लोग मेमोरी यूनिट में। जो डेटा हमारा ज़्यादा वाइड और वाइड होता है, ज़्यादा एक यूज़र स्पेसिफिक होता है, उस डेटा को हम लोग जो है सेकेंडरी मेमोरी में स्टोर करते हैं। और जो हमारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो हमारे CPU रजिस्टर के अंदर या फिर हमारी जो रैम है, कैशे मेमोरी है, उसमें स्टोर किए जाते हैं। तो कुल मिलाकर मेमोरी यूनिट में हमारे जो है डेटा को स्टोर और इंस्ट्रक्शन को स्टोर किया जाता है। तो प्लीज मार्क 63 का सी जो है वो करेक्ट आंसर है, याद रहेगा। और स्टूडेंट्स आप भी जो है जो टॉपिक आपको लग रहे हैं या आपको समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप जो है मुझे कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पर, हम लोग जो है उनके लेक्चर्स जो है बहुत जल्दी आपके सामने लेके आएंगे। Next question, question number 64, which in the context of the computer component what does the IPO stands for, यानी आईपीओ की फुल फॉर्म क्या होती है। अगर हम लोग जो है कंप्यूटर कंपोनेंट्स की बात करें तो आई का मतलब क्या है, पी का मतलब क्या है, ओ का मतलब क्या है, ये आपको बताना है। तो देखिए ये हमारी जो इसमें प्रोसेस है, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट, ये हमारा करेक्ट आंसर है, इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट। और यही काम जो है हमारे कंप्यूटर का होता है भाई, डेटा का इनपुट लेता है, उसे प्रोसेस करता है और जो भी अब उसका आउटपुट होता है उसे मॉनिटर पर पब्लिश करता है। तो ये काम किसका है, हमारे कंप्यूटर्स का होता है। तो प्लीज मार्क 64 का ए जो है वो करेक्ट आंसर है। Next question, question number 65, which of the following, which of the following is not a functional component of a computer system. इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो Computer System का मेन कंपोनेंट नहीं है, ये पूछा गया है। तो देखो इनपुट यूनिट जो है ये Computer System का पार्ट होती है, कंट्रोल यूनिट भी पार्ट होती है, प्रोसेसर भी होता है, पर कंपाइलर जो होता है वो नेसेसरी पार्ट नहीं होता है। तो इसलिए हमें बताना है करेक्ट आंसर। तो डी जो है वो इसका पार्ट नहीं है, फंक्शन कंपोनेंट नहीं है, तो यही इसका आंसर है। तो please mark D as a correct answer. Next question, question number 66, which component directly interact with the input and output device in a computer system. कौन सा ऐसा कंपोनेंट है जो हमारे इनपुट और आउटपुट डिवाइस से साथ कम्युनिकेट करता है Computer System के अंदर? एएलयू यानी arithmetic logic unit, control unit, memory unit या फिर प्रोसेसर। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि इनके अंदर कौन सा ऐसा प्रोसेस है, मतलब इनपुट आउटपुट और डिवाइस से कम कनेक्ट होता है। तो देखो यहाँ पर हमारे ऑप्शन जो है जैसा कि मैंने बताया, तो आपके जो बेसिक डिवाइस है वो हमारा जो है कौन सा होता है, वो प्रोसेसर होता है। यानी क्या होता है, प्रोसेसर का मतलब ये होता है हमारा CPU, ठीक है। तो जो प्रोसेसर है आपका वो इनपुट आउटपुट डिवाइस से कनेक्ट होगा। इवन जितने भी अपने हार्डवेयर होते हैं उनका एक पार्ट जो है हमारे प्रोसेसर से ज़रूर कनेक्ट होता है।
ठीक है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो डी है। Please mark D as a correct answer. Next question, question of 67, which bus is used to transfer the data between the processor and memory? कौन सी ऐसा डेटा है जो प्रोसेसर और मेमोरी के बीच में डेटा का ट्रांसफर करता है? Address bus, data bus, control bus और सीरियल बस। तो हमें डेटा ट्रांसफर की बस की बात कर रहे हैं प्रोसेसर और मेमोरी के बीच में। तो देखो प्रोसेसर और मेमोरी के बीच में हम लोग अगर बात करेंगे डेटा के बारे में तो वो डेटा बस ही करती है। कौन सी करती है? डेटा बस करती है। तो please mark B as a correct answer. Okay, उसका जो करेक्ट आंसर है वो बी है। Next question, question number 68, the control signal are transmitted over which type of bus? यानी जो हमारे सिग्नल्स होते हैं किस बस पे ट्रांसमिट किए जाते हैं, डेटा बस में, एड्रेस बस में, कंट्रोल बस में या फिर सिस्टम बस में। तो जो हमारे कंट्रोल सिग्नल होते हैं भाई वो हमारे कंट्रोल बस में ट्रांसमिट होंगे, ऑब्वियस बात है। तो 68 का सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो देखो आज के क्वेश्चन जो हैं वो मैं जल्दी जल्दी करा रहा हूं क्योंकि हमें और भी जो लेक्चर्स हैं आपके लिए लेके आने हैं। तो ये काफ़ी सारे क्वेश्चन जो है मैं कल आपके साथ डिस्कस कर चुका था मेन थ्योरी के अंदर। तो जिन भी स्टूडेंट ने पहला पार्ट इसका नहीं देखा तो जाके देख लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है इसका लेक्चर यानी पार्ट वन है। Next question, which bus determines the memory location, memory location to be access by the processor. तो देखो हम बात कर रहे हैं मेमोरी लोकेशन की, तो मेमोरी लोकेशन जो है प्रोसेसर कैसे पता लगाता है? डेटा बस से, एड्रेस बस से, कंट्रोल बस से या फिर एक्सपेंशन बस से। हम लोग मेमोरी लोकेशन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर आएगा वो एड्रेस बस आएगा। तो 69 का बी जो है वो करेक्ट आंसर है, क्योंकि हमारी जो बस होती है वो तीन तरह की होती है, data bus, address bus, control bus. Okay, data bus जो है डेटा का काम करती है, डेटा को जो मेमोरी और प्रोसेसर के बीच में लेके आती है। कंट्रोल बस जो होती है हमारे सिग्नल्स को कंट्रोल में लाती है, और जो हमारा एड्रेस बस होता है वो हमारे जो होता है वो लोकेशन यानी मेमोरी लोकेशन का जो जो इंस्ट्रक्शंस होता है उसको प्रोसेसर तक लेके आता है। Next question, question number 70, which of the following is responsible for coordinating the activity of all other component in a computer system? यानी Computer System के यानी हमारे जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं उन्हें कोऑर्डिनेट करने का जो काम है कौन सा कंपोनेंट करता है? Data bus, address bus, control unit या ALU। तो यहाँ पर हम लोग जो बात कर रहे हैं वो हम लोग जो है अपने अपनी सारी एक्टिविटी Computer System की उनकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो कंट्रोल यूनिट है। ठीक है, कोऑर्डिनेट करने का काम जो होता है वो हमारी कंट्रोल यूनिट का होता है, CU का होता है। तो please mark C as a correct answer. Next question, question number 71, How do the functional component communicate with the computer system, यानी जो फंक्शनल कंपोनेंट है कम, अ, हमारे Computer System आपस में कैसे बात करते हैं? Through wireless connection, using system buses, via external devices या फिर नेटवर्क प्रोटोकॉल से। तो देखो हमारे कंप्यूटर के जितने भी कंपोनेंट होते हैं, जैसे मेमोरी है, हमारा प्रोसेसर है, हमारा, आ, जो हमारे क्या कहते हैं ए एल यू होती हैं, वो सारे के सारे जो हैं हमारे सिस्टम बस से आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। तो प्लीज मार्क 71 का B as a correct answer. ठीक है, next question, question number 72, what is the primary purpose of the boot loader during the booting process? यानी जो हमारा बूट लोडर होता है बूटिंग प्रोसेस में इसका क्या मेन रोल होता है ये हमें बताना है। To check the hardware error, to load the operating system into the memory, भाई डेफिनेटली यही होगा। To manage the power supply, to initialize the peripheral device. A नहीं है, सी नहीं है, डी नहीं है, तो, तो बूट लोडर का काम जो है जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम को हमारे मेमोरी के अंदर अपलोड करने को है। तो प्लीज मार्क 72 का जो है वो बी जो है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, याद रहेगा। Next question, question 73, which memory location typically contain the boot loader? Boot loader जो है किस मेमोरी में होता है? रैम में होता है, हार्ड डिस्क में होता है, रोम में होता है या फिर कैशे मेमोरी में होता है? तो हम बात कर रहे हैं बूट लोडर की। तो मैंने आपको कल भी बताया था कि एक हमारी जो होती है वो एक मेमोरी होती है रीड ओनली मेमोरी। कौन सी होती है? Read only memory. तो रीड ओनली मेमोरी जो होती है वो नॉन वोलेटाइल, नॉन वोलेटाइल होती है। नॉन वोलेटाइल का मतलब ये होता है कि जो इसके अंदर हमारे जो बेसिक बूट लोडर होता है वो जो है इसमें होता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो रोम है, यानी रीड ओनली मेमोरी। तो please marks C as a correct answer. 73 का जो है वो सी करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 74। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारे बहुत सारे क्वेश्चन जो है हम लोग को क्वेश्चन पेपर के मतलब क्वेश्चन पेपर प्रीवियस ईयर के वो भी सॉल्व कर रहे हैं अपने स्टूडेंट्स के लिए। वो सारे पेपर आपको आपकी प्रिपरेशन के अंदर आपके कोर्स मॉड्यूल्स में आपको मिल जाएंगे। तो जिन भी स्टूडेंट ने हमारा कोर्स ले रखा है वो अपने मॉड्यूल्स में जाके चेक करें, कोर्स में जाके चेक करें, वहाँ पे सारे कोर्सेज के अंदर हमारे क्वेश्चन पेपर जो है प्रीवियस ईयर के मिल जाएंगे। और जो स्टूडेंट्स को लगता है कि भाई उनको हमारे कोर्सेज के अंदर एनरोल करना है तो वो स्टूडेंट्स जो है हमारे हमें WhatsApp पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और हमारे सारे कोर्स जो हैं हमारी वेबसाइट www.bsiacademy.in पर अवेलेबल हैं। Okay, next question, question number 74, what is the term for the initial program that run when a computer is powered on? तो जब भी हम लोग पावर ऑन करते हैं अपने कंप्यूटर का, तो जो सबसे पहला प्रोग्राम रन करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग बायोस कहते हैं, कर्नल कहते हैं, बूट लोडर कहते हैं, फर्मवेयर कहते हैं। तो जब भी अभी मैंने आपको बताया कि जो बूट लोडर होता है वो हमारा रीड ओनली मेमोरी होता है, और सबसे पहला जो है वो डिवाइस होता है जो कि हमारे कंप्यूटर को, हमारे कंप्यूटर में जो मेन मेमोरी होती, मेमोरी होती है परमानेंट उसको उसके अंदर होता है, ठीक है। तो next question, question 75, which type of booting involve the restarting the computer without turning off the power, यानी इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो बिना पावर ऑफ किए, ठीक है, हमारे कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर देता है, ये हमें बताना है। तो कंप्यूटर बिजली को बंद किए बिना ही हम लोग जो है कंप्यूटर को स्टार्ट कर सकते हैं, warm booting, cold booting, safe booting या फिर हार्ड बूटिंग। तो देखो बूटिंग के बारे में मैं एक फुल फ्लैश लेक्चर लेके आऊँगा जहाँ पर इसकी जो भी पूरी प्रोसेस है उसको बताया जाएगा। तो उसमें अभी फिलहाल के लिए आप ये समझ लीजिए उसका जो करेक्ट आंसर है वो हमारा ए है। तो प्लीज मार्क 75 का A as a correct answer. Next question, question number 76, the booting process BIOS perform a series of test known as what, यानी हमारी जो बायोस है उसके अंदर बहुत तरह के टेस्ट होते हैं, सीरीज ऑफ टेस्ट होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, उसे हम लोग पोस्ट कहते हैं, यानी पावर ऑन सेल्फ टेस्ट कहते हैं, उसे हम लोग पॉट्स कहते हैं, पावर ऑन टेस्ट सीक्वेंस कहते हैं, या फिर बॉस कहते हैं, बूट ऑन स्टार्ट कहते हैं, या फिर बिट कहते हैं। बूट इनिशियलाइजेशन टेस्ट जो होता है वो होता है। तो इसमें हमें जो है करेक्ट आंसर बताना है। तो देखो इसमें हम लोग जो है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट करते हैं, ये मैंने भी आपको बताया भी था। तो please mark A as a correct answer, power on self test. Next question, question number 77, question number 77 है, which of the following is a characteristic of super computer. Super computer का इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है high portability, high processing speed, low cost या लो मेमोरी कैपेसिटी। तो देखो प्रोबेबिलिटी तो हाई पोर्टेबिलिटी मतलब एक जगह से दूसरे स्थान पर जाके उसे आराम से लेके जा सकता है, जी नहीं ऐसा नहीं है। सुपर कंप्यूटर बहुत बड़े बड़े होते हैं, इसलिए एक जगह से दूसरे स्थान पर लेके आना उनके लिए टफ पड़ता है। हाई प्रोसेसिंग स्पीड ये हो सकता है, लो कॉस्ट नहीं, नहीं ये लो कॉस्ट नहीं होते, सुपर कंप्यूटर बहुत कॉस्टली होते हैं, लो मेमोरी कैपेसिटी नहीं, इनकी कैपेसिटी बहुत होती है और ख़ास तौर से जो भी रिसर्च का वर्क होता है वो हमारे सुपर कंप्यूटर की देन होता है, सुपर कंप्यूटर में किया जाता है। तो please mark B as a correct answer. Next question, question number 78, what type of computer is designed to serve the multiple users simultaneously in an organisation. इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कंप्यूटर का टाइप है जिसके अंदर बहुत सारे यूजर एक साथ इकट्ठे एक साथ ऑर्गेनाइजेशन में काम कर सकते हैं? Micro computer, mini computer, main frame या फिर सुपर कंप्यूटर। तो देखो अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में गए भी होंगे तो वहां पे सभी लोग जो हैं एक साथ जो हैं इकट्ठे एक साथ काम जो करते हैं, पर ऐसा रेयर होता है और ख़ास तौर से ऐसा जो है वो हमें रिसर्च वाले वर्क में देखा जाता है। तो उसमें हम लोग जो हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। अब आपको मुझे पता नहीं है कि आप में से कितने लोगों ने मेन फ्रेम कंप्यूटर्स को देखे हैं, बट जब मैं अपनी एमएनसी कंपनी में वर्क करता था तब मैंने जो है मेन फ्रेम कंप्यूटर और लैपटॉप जो मेन मेन फ्रेम कंप्यूटर देखे हैं, और मेन फ्रेम जो है एक लैंग्वेज भी है। ओके, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है 78 का जो है सी है।
Next question, question number 79, which class of super which class of computer uses the micro processor and included desktop and laptop. इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है कंप्यूटर का पार्ट है जो कि माइक्रो प्रोसेसर को यूज करता है, साथ में डेस्कटॉप और लैपटॉप भी अवेलेबल होते हैं। Super computer, main frame, micro computer या फिर मिनी कंप्यूटर। तो अब आपको यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर लगाना है। तो देखो हमारे जो सुपर कंप्यूटर है, मेन फ्रेम कंप्यूटर है, या फिर मतलब एक तरीके से ये है कि हमारे डेस्कटॉप और लैपटॉप जो है उनके अंदर जो है वो इंक्लूड है, micro processor and included desktop and laptop. तो देखो हमारे जो मिनी कंप्यूटर होते हैं, खासतौर से मिनी कंप्यूटर होते हैं, उनमें माइक्रो प्रोसेसर होता है, डेस्कटॉप होता है और लैपटॉप भी होता है, ठीक है। तो इसे इस तरह से हम लोग जो है मिनी कंप्यूटर कहेंगे। माइक्रो कंप्यूटर बहुत से बच्चे यहाँ पे लगा देंगे आंसर, तो माइक्रो कंप्यूटर नहीं है, क्योंकि माइक्रो कंप्यूटर जो है वो हमारे लैपटॉप का भी स्मॉल वर्जन है, ठीक है। इसमें इसलिए जो करेक्ट आंसर 79 का वो डी है। सो प्लीज मार्क 79 का D is a correct answer. Next question, question number 80, what type of computer is typically used for specialized scientific application and weather forecasting. तो हम लोग जो हैं जो स्पेशलाइज्ड स्पेशलाइज्ड साइंटिफिक एप्लीकेशन या वेदर फॉरकास्टिंग के लिए यूज करते हैं, ऐसे कौन से कंप्यूटर हैं? Micro computer, mini computer, main frame या फिर सुपर कंप्यूटर। तो जो देखिए मैंने आपको बताया कि जो हमारे मेन रिसर्च वाला वर्क जो होता है वो सुपर कंप्यूटर पर होता है। खासतौर से जो सुपर कंप्यूटर होते हैं वो जो हैं हमारे जो बहुत बड़े बड़े डेटा होते हैं, बिग डेटा होते हैं, उस पर काम करते हैं और उनके लिए जो उनके जो टेस्ट केसेस होते हैं वो सारे इस पर बनते हैं। तो इसलिए जो करेक्ट आंसर है वो हमारा सुपर कंप्यूटर है। तो please mark D as a correct answer. 80 का जो है डी करेक्ट आंसर है। Next question, question number 81, 81 जो है उसको डिस्कस करते हैं। Which part of the CPU perform add, subtract, divide, multiply and logic operation. यानी कौन सा हमारा CPU का पार्ट है जो कि सब्ट्रैक्ट करता है, डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई करता है, लॉजिक ऑपरेशंस वाले करता है, लॉजिक ऑपरेशन करता है। तो खासतौर से देखो ये जो है हमारा रजिस्टर के अंदर इंस्ट्रक्शंस आते हैं या फिर डेटा स्टोर होता है, तो ये तो करता नहीं है। तो जो मेनली ऑपरेशन करने का जो पार्ट होता है वो कंट्रोल यूनिट का नहीं होता, रैम का नहीं होता, ये काम होता है हमारा एएलयू का, यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट का। तो please mark C as a correct answer. Next question, question number 82। अब which of the following is not a part of the CPU, इनमें से कौन सा ऐसा कंपोनेंट है जो CPU का पार्ट नहीं है, हमें ये बताना है। रजिस्टर, एएलयू, कंट्रोलर या फिर सिस्टम बस, ठीक है, ये हमें बताना है कि कौन सा पार्ट इसमें जो है CPU का, मतलब CPU का नहीं है। तो देखिए हम लोग अगर बात करें रजिस्टर जो है, रजिस्टर, एएलयू, कंट्रोलर, ये तीनों जो है हमारे CPU के पार्ट हैं। बट जो सिस्टम बस है ये हमारा CPU का पार्ट नहीं है, क्योंकि सिस्टम बस जो है ये एक तरीके का ऐसा इंटरफेस है जो कि हमारी मेमोरी, CPU और हमारी कंट्रोल यूनिट को जो है आपस में एक के साथ जोड़ता है। तो यही हमारा जो सिस्टम बस है ये जो है हमारे CPU का पार्ट नहीं है। तो please marks D, mark D as a correct answer. Next question, question number 83, which of the following is not a high level programming language. अब देखो ये जो ये है ये थोड़ा सा लीक से हटके क्वेश्चन है, बट डेफिनेटली आपके एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन है। और ये क्वेश्चन जो आपके खासतौर से आईसीटी पार्ट में है ना, वहाँ पे भी पूछे जाएंगे आप लोगों से, ठीक है। तो इसमें आपको इसका आंसर बताना है कि इनमें से कौन सा जो है हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का पार्ट नहीं है, सी, बेसिक, अडा या फिर असेंबली, ठीक है। तो देखो सी, बेसिक और अडा जो है ये हमारे तीनों के तीनों जो हैं ये हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। जो असेंबली है ये जो है हमारी हाई लेवल लैंग्वेज में नहीं आती है, ठीक है, ये हमारी हाई लेवल लैंग्वेज में नहीं आती। तो प्लीज़ मार्क 83 का 4 as a correct answer. Next question, question number 84, which of the following is a part of the CPU. इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो CPU का पार्ट भी है? रजिस्टर, रोम, रैम और एचडीडी। तो देखो ये तीनों के तीनों जो ऑप्शन है ना नीचे की, ये तीनों मेमोरी के पार्ट हैं और ये हमारे CPU के पार्ट नहीं होते। CPU में जो मेमोरी यूज मेमोरी होती है उसे हम लोग रजिस्टर कहते हैं। क्या कहते हैं? रजिस्टर कहते हैं। तो 84 का ए पार्ट है, ए करेक्ट आंसर है। तो देखो अब जो क्वेश्चन आपके सामने आएंगे वो थोड़ा स्मॉल टाइप के क्वेश्चन है, क्योंकि अब तक हम लोग पार्ट वन के अंदर, पार्ट टू के अंदर जो क्वेश्चन करें वो थोड़े लेंथी थे, बट इसमें अब लोग जो है वन जो हमारे स्मॉल टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं जिनमें fill in the blanks type के क्वेश्चन आते हैं उनमें जो है यहाँ पे यूज होंगे। Next question, question number 85, the CPU, motherboard and RAM are the dash component of computer hardware system. तो जो CPU है, मदरबोर्ड और रैम जो है वो किस में आते हैं? वो इनपुट डिवाइस में आते हैं, वो आउटपुट डिवाइस में आते हैं, वो इंटरनल डिवाइस में आते हैं, या फिर वो सेकेंडरी डिवाइस में आते हैं। तो देखो CPU, मदरबोर्ड, रैम जो है ये हमारे इंटरनल कंपोनेंट है हमारे Computer System के। तो ये हमारे, क्योंकि इन्हें हम लोग देख नहीं पाते, देख नहीं सकते हैं, क्योंकि बाकी जो आपके जो एक्सटर्नल डिवाइस होते हैं, जैसे आपका कीबोर्ड हो गया, आपका माउस हो गया, ठीक है, इवन आपका जो मॉनिटर है वो आपके एक्सटर्नल डिवाइस होते हैं, एक्सटर्नल हमारे जो है एक्सटर्नल डिवाइस होते हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो 85 का सी है, ठीक। Next question, question number 86, question number 86 क्या कह रहा है जरा इसको भी देख लेते हैं। How CPU read the information from secondary memory. जो सेकेंडरी मेमोरी से कैसे CPU हमारा जो है डेटा को इंस्ट्रक्ट, डेटा को रीड करता है। First information is transfer to the main memory and then from there the CPU reads directly from the second memory through register through bus. तो देखो यहाँ पर हमें जो है ये बताना है कि जो हमारा CPU है किस तरीके से, किस तरीके से जो इंस्ट्रक्शन को रीड करता है फ्रॉम सेकेंडरी मेमोरी। तो देखो सेकेंडरी मेमोरी और CPU की जो मेमोरी होती है, CPU में जो रजिस्टर होते हैं उनके अंदर जो डेटा का एक्सेस करने की, की जो स्पीड होती है उनमें काफ़ी डिफरेंस होता है, क्योंकि रजिस्टर जो होता है ये हाई स्पीड पे वर्क करते हैं, सेकेंडरी मेमोरी जो है उनकी जो लेटेंसी होती है, मतलब इनका जो स्पीड होता है वो कम होता है। तो सेकेंडरी मेमोरी से डेटा पहले, सेकेंडरी मेमोरी से डेटा पहले आपका प्राइमरी मेमोरी में जाता है, मेन मेमोरी में जाता है, फिर मेन मेमोरी से डेटा आपका जो है कैश मेमोरी में आता है, कैश मेमोरी में, और वहाँ से जो डेटा है आपका वो CPU में जाता है। ये एक पूरी चेन होती है, ठीक है। तो इसलिए जो करेक्ट आंसर है वो हमारा फर्स्ट है। First information is transfer to main memory and from there CPU reads. So please mark 86 का first as a correct answer. Next question, question number 87, which device can understand the difference between data and program? यानी कौन सा ऐसा डिवाइस है जो कि डेटा और प्रोग्राम के बीच में एक तरीके से, which device can understand the difference between data and program, मतलब दोनों में डेटा और प्रोग्राम में डिफरेंस जो है वो डिफ्रेंशिएट कर सकता है। Input device, device, output device, memory या माइक्रो प्रोसेसर। तो देखो हमारा जो माइक्रो प्रोसेसर होता है वो एक ऐसा डिवाइस होता है जिसके अंदर हमारे प्रोग्राम का जो मेन पार्ट होता है वो रन होता है, है ना, हमेशा। और ये ही एक ऐसा पार्ट है जो कि उसे अंडरस्टैंड कर सकता है, और इसलिए माइक्रो प्रोसेसर के अंदर जितने भी हमारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो रन होते हैं, और जो इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं वो हमें कौन देता है, कहाँ से मिलते हैं, प्रोग्राम से मिलते हैं, ठीक है। तो इसमें इसमें जो करेक्ट आंसर है वो हमारा 87 का डी है। So please mark D as a correct answer. Next question, question number 88, which of the following is a way in which component of a computer are connected with each other? यानी कंपो, जो कंप्यूटर के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, ये हमें बताना है। तो कंप्यूटर पार्ट्स है, Computer Architecture है, कंप्यूटर हार्डवेयर है, कंप्यूटर नेटवर्क है। तो देखो अंदर इंटरनली कंप्यूटर के कंपोनेंट्स जो है आपस में एक दूसरे के से कनेक्ट होने की का जो तरीका होता है उसे हम लोग Computer Architecture कहते हैं। क्या कहते हैं? Computer Architecture कहते हैं। और ये एक अपने आप में कंप्लीट सब्जेक्ट होता है, ठीक है ना। जो कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर आपने देखा होगा, आप अगर बीटेक में आपने पढ़ा होगा तो सेकंड ईयर में होता है ये। और आपके बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी होंगे यहाँ पर जिन्होंने एमसीए किया हुआ है, और बहुत से ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जो जो डिप्लोमा करके यहाँ पर आए हुए हैं। तो सभी लोगों ने Computer Architecture जो है वो सभी ने यहाँ पे पढ़ा ही होगा। तो 88 का जो करेक्ट आंसर है वो बी है। Please mark B as a correct answer. तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने सभी स्टूडेंट के लिए जो भले आप टीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें K V S, N V S, D S S B, E M R S शामिल है, या फिर आप मध्य प्रदेश के ITI TO की एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, टीचर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की, या फिर नेट सेट ही कर रहे हैं, तो इन सभी एग्जामिनेशन के लिए हम लोगों ने कोर्स क्रिएट किए हुए हैं जो कि हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। हमारी वेबसाइट है B S I academy dot in और हमारा जो फ़ोन नंबर है, मोबाइल मतलब लैपटॉप सॉरी ऐप क्या कहते हैं हमारा WhatsApp नंबर है वो हमारा ये है, ठीक है। तो WhatsApp नंबर पे भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ में जो ग्रुप है हम लोगों ने आप ही सभी स्टूडेंट्स के लिए बना रखा है Telegram Channel पर, तो आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो किसी भी तरह की जो डिस्कशन होता है मैं Telegram Channel पर जो है आप लोगों से करता रहता हूँ, तो प्लीज़ मार्क आप जो है वहाँ पर भी जो है हमें कनेक्ट कर सकते हैं, हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो प्लीज़ इसमें ठीक है। Next question, question number 89, how does the CPU read the information from the secondary memory? Secondary memory से कैसे हमारा CPU रीड करता है, यह भी बताया था, डायरेक्ट एक्सेस करके through RAM, through hard disk या थ्रू फ्लॉपी डिस्क। तो करेक्ट आंसर है इसमें रैम के थ्रू। तो रैम के थ्रू जो है हमारे जो सेकेंडरी मेमोरी के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो रैम के थ्रू जो है CPU के अंदर आती है, ठीक है। तो प्लीज मार्क 89 का बी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 90 जो करेक्ट इसका हम डिस्कस करते हैं। The dash serve as a single platform to connect all of the part of a computer together. It connects CPU, memory, hard drive, optical drive, video card, sound card, other part, and it also connect the expansion card directly via the cable. तो हमें ये बताना है कि हमारे Computer System को अंदर CPU, memory, hard drive, optical drive, video card, sound card, ये सभी पार्ट को कनेक्ट करने के लिए जो सिस्टम होता है उसे क्या कहते हैं? उसे मदरबोर्ड कहते हैं, रैम कहते हैं, रोम कहते हैं या ग्राफिक कार्ड कहते हैं। तो सभी लोगों को इसका आंसर पता है, इसे हम लोग मदरबोर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? मदरबोर्ड कहते हैं। तो मदरबोर्ड जो है ये एक ऐसा कैबिनेट है, मतलब आप कह सकते हो, मतलब मदरबोर्ड जो एक ऐसी आपकी शीट टाइप की होती है जिसके अंदर हमारे लैपटॉप के या Computer System के जितने भी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं जिससे हमारा सिस्टम रन होता है वो सभी पार्ट जो है वहाँ पे कनेक्ट होते हैं, ठीक है। तो 90 का जो करेक्ट आंसर है वो ए है। Please mark A as a correct answer. Next question, question 91, dash is a way of making computer a computer control robot और software think intelligent in the similar manner the intelligent human think. क्या मतलब हुआ? मतलब आ, इसमें हमें वो यूनिट बतानी है, मतलब ये एक तरीका का सब्जेक्ट ही है पूरा का पूरा। आपको ये बताना है कि ये तरीका होता है जिससे हमारा जो कंप्यूटर है इसे आ, इसकी हेल्प से हम लोग रोबोट को भी कंट्रोल कर सकते हैं और हमारे जो सॉफ्टवेयर हैं वो इंटेलिजेंटली थिंक करते हैं, सिमिलर जैसे हम लोग ह्यूमन माइंड या ह्यूमन थिंक करते हैं। तो इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होगा इसका आंसर, इलेक्ट्रॉनिक्स होगा, एडवांस होगा या मशीन होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है 91 का ए है, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक ऐसा तरीका है जिसकी मदद से हम लोग जो रोबोट्स को रोबोट्स को साथ में सॉफ्टवेयर हमारे प्रॉपरली वर्क करते हैं। फॉर एग्जांपल चैट जीपीटी, ये एक नया सिस्टम है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड है और इसकी मदद से बहुत सारे लोग जो हैं अब जो है बहुत अलग अलग वर्क करने लगे हैं जो खासतौर से एआई बेस्ड होते हैं। Next question, question number 92, 92 question क्या कह रहा है भाई? A dash is a unidirectional, it emanates from the microprocessor and reaches the memory unit and input output unit. यानी जो इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि यूनिडायरेक्शनल होता है और यहाँ ये जो है माइक्रो प्रोसेसर से निकलता है और ये मेमोरी यूनिट और इनपुट आउटपुट यूनिट तक जाता है। इसे हम लोग डेटा बस कहते हैं, एड्रेस बस कहते हैं, कंट्रोल बस कहते हैं या फिर इंस्ट्रक्शन ब्लॉक कहते हैं। तो देखो यहाँ पर हम लोग जो है हमें पार्ट पूछा गया है कि कौन सा पार्ट है। तो देखिए ये जो है हमारा जो हमारा जो एड्रेस बस होती है वो यूनिडायरेक्शनल होती है, क्योंकि एड्रेस बस के अंदर हम लोग किसी भी तरह का डेटा नहीं होता। एड्रेस बस में केवल हमारी मेमोरी की मेमोरी की क्या होती है कि लोकेशन स्टोर होती है और ख़ास तौर से इसको जो है माइक्रो प्रोसेसर जो से हम लोग जो है मेमोरी यूनिट और इनपुट आउटपुट यूनिट को कनेक्ट करते हैं। तो प्लीज़ मार्क नाइन टू का जो करेक्ट आंसर है वो बी है। Next question, question 93, RAM and ROM are generally classified based on whether data storage is temporary or permanent, data access is random or sequential, data retrieval is quicker or slower, data removal is automatic or manual। देखो रोम, रैम और रोम जो है ये एक तरह की हमारी मेमोरी है, ठीक है। तो जो हमारा परमानेंट डेटा है, ठीक है, परमानेंट डेटा है वो रोम में इंस्टॉल होता है, ठीक, और जो हमारा टेम्पररी डेटा है वो हमारा रैम में स्टोर होता है। रैम हमारी वोलेटाइल मेमोरी है और रोम जो है हमारी वो इनवॉलेटाइल मेमोरी है, ठीक है। तो ये जो करेक्ट आंसर है हमारा वो हमारा ए है, data storage temporary in RAM and the permanent in ROM. So please mark 93 का A as a correct answer. If RAM get faulty, अगर रैम के अंदर दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है या खराब हो जाती है तो क्या होगा? कंप्यूटर में freeze instantly while working और may not on the startup, monitor will not turn off, system will work with the help of hard disk, system will work with the help of cache memory. तो आपको ये बताना है कि अगर हमारी मेमोरी अगर हमारी मेमोरी खराब हो जाती है, खासतौर से रैम, तो क्या होगा? तो अगर हमारी रैम खराब हो जाएगी तो जो हमारा कंप्यूटर है वो फ्रीज हो जाएगा इंस्टेंटली, यानी इंस्टेंट उसी समय फ्रीज हो जाएगा, और जो हमारा जो startup startup in the sense की जो हमारा मेन स्टार्टअप प्रोग्राम होता है वो रन कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता है, यानी टर्न ऑन हो सकता है। तो इसलिए मार्क मार्क 94 का A is a correct answer.
Next question, question number 95, a dash is an expansion card or IC card for producing the sound on a computer that can be heard through speaker or headphone. यानी इनमें से कौन सा ऐसा एक्सपें मतलब ये है जो एक्सपेंशन कार्ड या आईसी पे लगता है जहाँ से हमारा कंप्यूटर के अंदर साउंड सुनाई देता है हमारे हेडफोन या स्पीकर के through. Sound card, data card, address bus या डेटा डेटा बस। इसका जो करेक्ट आंसर है वो साउंड कार्ड है, क्योंकि साउंड कार्ड जो है वो हमारी इंटीग्रेटेड सर्किट पे लगता है और इसकी मदद से जो हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर हैं उनके अंदर स्पीकर के थ्रू या हेडफोन के थ्रू आवाज़ आती है। कभी-कभी हमारा साउंड कार्ड खराब हो जाता है तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारी जो आवाज़ है वो हमारे हेडफोन या स्पीकर तक नहीं पहुंच पाती। तो इसलिए करेक्ट आंसर जो 95 का वो ए है। सो प्लीज मार्क्स 95 का A is the correct answer. Next question, question number 96, which of the following port is used to connect a device such as mouse and modem. इनकी मदद से हम लोग जो है अपने माउस और मॉडम को कनेक्ट करते हैं, serial port, parallel port, infrared port या फिर एजीपी पोर्ट। तो देखो एक्चुअली में जो इस तरह के जो पोर्ट थे वो हमारे पहले के डेस्कटॉप में काम करते थे, अब तो हमारे लैपटॉप में इस तरह के पोर्ट हम नहीं होते। तो ये जो सीरियल पोर्ट हुआ करते थे पहले, वहाँ पे हमारे माउस और मॉडम कनेक्ट हुआ करते थे। तो प्लीज मार्क 96 का A is a correct answer. Next question, question number 97, a physical connector on a computer motherboard that helps connects a chip is known as a port, bay, socket या स्लॉट। सो जो सॉकेट जो होते हैं, सॉकेट वो हमारे कंप्यूटर के मदरबोर्ड को आपस में चिप से कनेक्ट करते हैं। आपने देखा होगा सॉकेट होते हैं हमारे, जिसे जिसमें जैसे हम जो जंपर होते हैं ना, जंपर होते हैं उन्हें उसमें भी कनेक्ट करते हैं, तो वो सॉकेट होते हैं। तो सॉकेट के अंदर हम लोग जो बहुत तरह के जो डिवाइसेस हैं, हमारी जो आईसीज हैं, उनको भी कनेक्ट करते हैं। तो प्लीज़ मार्क 97 का C is a correct answer. Next question, question number 98, which of the following computer is used for application such as scientific simulation, graphics, fluid dynamic calculation, nuclear energy research, electronic design, analysis of the geological data. तो जो हमारा ऐसा कंप्यूटर जो है बताना है जो हमारे इस तरीके के काम को बहुत ही ज़्यादा करता है और ख़ास तौर से हम लोग जो हैं वहाँ पर जो हमारी एडवांस वर्जन की जो एप्लीकेशंस होती हैं, एनालिसिस होता है, उनको रन कर सकते हैं। तो mini computer, mainframe computer, micro computer या सुपर कंप्यूटर। तो मैंने बताया था आपको कि mini computer, mainframe computer, micro computer होते हैं, ये जो हैं ज़्यादा बड़ी मेमोरी और ज़्यादा इंस्ट्रक्शन को रन नहीं कर पाते। जो मेन हमारा जो है वो सुपर कंप्यूटर है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग weather forecasting, nuclear energy research, electronic design, geological data, तो यहाँ पर इन सभी डेटा को प्रोसेस जो है किया जा सकता है। तो 98 का जो है डी जो है करेक्ट आंसर है।
Next question, question number 99, a CPU cycle time dash मतलब क्या होता है? The time taken by the first bit to travel from sender to receiver end of the link, all the time taken for hard disk controller to locate a specific piece of in the stored data, the total amount of time it takes to respond the request for service, the time required for the execution of one simple machine instruction. तो हमें ये बताना है कि CPU से हम लोग क्या समझते हैं। तो देखिए भाई, CPU जो होता है इसमें जो हमारी साइकिल टाइम है, साइकिल टाइम का मतलब ये होता है कि एक इंस्ट्रक्शन को रन करने में कितना हमें टाइम लगा है, इसी का मतलब होता है हमारा साइकिल टाइम। ठीक है, तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो डी है, the time required for the execution of one simple machine instruction. So please marks 99 का D is a correct answer. Next question, question number 100, the virtual memory का मतलब क्या होता है और वर्चुअल मेमोरी क्या यूज होता है। देखो वर्चुअल मेमोरी जो होती है खासतौर से आ, हमारी जो है मेमोरी मैनेजमेंट में यूज़ की हो जाती है। तो यहाँ एक तरह का ये लार्ज ऑप्टिकल डिवाइस मेमोरी है, जी नहीं ये भी नहीं है, लार्ज सेकेंडरी भी नहीं है, ना ये लार्ज डिस्क मेमोरी है। ये एक तरह की ऐसी सेकेंडरी मेमोरी है जहाँ पर हमारे जो मेन प्रोग्राम के मेन मेमोरी के जो पार्ट है जो नहीं आ पाते मेन मेमोरी में, वहाँ पर हम लोग जो अपनी सेकेंडरी मेमोरी को कुछ पार्ट जो है उसको वर्चुअल मेमोरी बना देते हैं। तो वर्चुअल मेमोरी से क्या होता है कि हमारे कंप्यूटर के जो प्रोग्राम है उनको ये लगता है कि हमारे पास एनफ मेन मेमोरी है जिससे हमारा कोई भी प्रोग्राम जो है हमारा मेन मेमोरी में आके रिसाइड कर सकता है। तो वर्चुअल मेमोरी जो है एक तरह का इल्यूजन है हमारे सिस्टम को दिलाने का। तो please mark B as a correct answer. तो स्टूडेंट्स हमारे सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं पार्ट टू के Computer System Architecture के यहाँ पे फिनिश होते हैं। अब एक एक करके हम लोग जो है आगे वीडियो में आपसे और भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो अब हम लोगों ने आपके सामने 51 से लेकर 100 तक सारे क्वेश्चन डिस्कस किए। I hope आपको इस सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे। तो भाई अगर क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को Computer Science Plus को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब दिस चैनल. और देखिए ये तो था क्वेश्चंस के बारे में। अब ऐसी क्वेश्चन ना बहुत सारे क्वेश्चन हम लोगों ने अपने कोर्स मॉड्यूल्स के अंदर कर रखे हैं, कोर्स मॉड्यूल्स में लेके आए हुए हैं। तो आप भले किसी की भी तैयारी कर रहे हो, आप NVS की तैयारी कर रहे हो, KVS की, DSSB की, EMRS की, या फिर आप अपने TGT PGT एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, या फिर अपने मध्य प्रदेश के ITI TO की तैयारी कर रहे हैं, BPSC की, आप BPSC में ट्री की तैयारी कर रहे हैं, TRE की तैयारी कर रहे हैं, या फिर नेट की तैयारी कर रहे हैं, UGC नेट की तैयारी या सेट की तैयारी कर रहे हैं, या फिर अपने किसी भी स्टेट की Computer Teacher की तैयारी कर रहे हैं, सभी स्टूडेंट्स के लिए Computer Science के हम लोगों ने कोर्सेस बना रखे हैं, इन कोर्सेस पे इनरोल के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जाके ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे आपको हमारे कोर्स की जो भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं उनका जो पीडीएफ होगा वहाँ पे अवेलेबल करा दिया जाएगा। ठीक है, तो ये तो था आपके एग्जाम से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन। अब अगर आपका कोई और भी सवाल है तो उसे आप हमें कमेंट कर सकते हैं, डेफिनेटली जो है मैं उसका रिप्लाई आपको करूंगा। और इसके अलावा कोई भी डाउट आ रहा है, आपको लगता है कि भाई सर मेरे को तैयारी नहीं हो रही है, मैं कैसे तैयारी करूं या तैयारी करूं तो तैयारी करूंगी, तो उसके लिए भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे WhatsApp नंबर पे। ओके, तो अब मिलते हैं आपसे इंपॉर्टेंट वीडियो में, एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.